Hello and welcome to the World Wide Post. दोस्तों, Iran और यूएसए को लेकर बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। वेस्ट एशिया का वॉर एक खतरनाक मोड पर आ चुका है। ये अब सिर्फ एक प्रॉक्सी वॉर बिल्कुल भी नहीं रहा। अमेरिका ने सीधा सीधा मिलिट्री अटैक कर दिया है Iran के एलाइज पर। हालांकि अमेरिका को Iran पर अटैक करना था, लेकिन अमेरिका वॉर नहीं चाहता है अभी के लिए Iran से, इसलिए अमेरिका ने Syria और Iraq में Iran के अलायंस पर अटैक कर दिया है। बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ने इन अटैक्स के आदेश दे दिए थे और बाइडेन के हिसाब से अटैक्स को कर कर यूनाइटेड स्टेट्स ने नेसेसरी एक्शन लिया है और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करने के लिए, बचाने के लिए ज़रूरी कदम उठाया गया है। और देखो, पहली बात ना, यूएस ने अटैक इसलिए किया क्योंकि 28 डे ऑफ जनवरी 2024 को जॉर्डन में एक अमेरिकन बेस पर अटैक किया गया है, जिसमें तीन अमेरिकन सोल्जर्स की डेथ हो गई थी और इसके जवाब में अमेरिका ने रिटेलिएट एक्शन लिया है। लेकिन जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था ना, pro Iranian Iraqi group Islamic Resistance in Iraq ने यूएसए के रिटेलिएट अटैक को फिर से दोबारा जवाब दिया है। इराकी ग्रुप ने दोबारा फिर तीन अमेरिकन बेसेस जो Iraq और Syria में बेस थे, इराकी ग्रुप ने इन पर अटैक किया है। अब देखो गाइस, ये ऐसा मूवमेंट बन चुका है पूरे Middle East में, कभी भी हमें यूएसए वर्सेस Iran देखने को मिल सकता है। और यूएसए ने जो एयर स्ट्राइक्स किया है ना, ये टारगेट Iran से जुड़े फैसिलिटीज और पर्सनल्स पर थे जो Iran के रेवोल्यूशनरी गार्ड फोर्सेस के द्वारा फंडेड, आर्मड और ट्रेन किए गए मेंबर्स थे। ये सब Iran अपने Iran के रेवोल्यूशनरी गार्ड फोर्सेस के जरिए करता है। लेकिन आपके दिमाग में ना एक क्वेश्चन आना चाहिए कि क्या यूएस अपने सोल्जर्स को ग्राउंड वॉर पर भेजेगा इन एयर स्ट्राइक्स के बाद? मतलब ये सब देख कर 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 यूएसए तो एक तरह से वॉर ही लड़ रहा है ना। तो देखिए, अभी के लिए यूएस के पास पहले से ही कुछ ट्रूप्स जो है मौजूद है Middle East में। अगेन देखो, ये कहना मुश्किल है क्योंकि यूएस अपने सोल्जर्स को इस ऑपरेशन के लिए मोबिलाइज करेगा या नहीं करेगा, बहुत मुश्किल है कहना। कम से कम इमीडिएटली तो नहीं करेगा, एयर स्ट्राइक्स के साथ ही काम चलाएगा। लेकिन एयर स्ट्राइक्स की ना कोई गारंटी नहीं होती कि वो सिविलियंस पर अटैक नहीं करेंगे। इसका बेस्ट एग्जाम्पल है गाजा के फिलिस्तीनियंस, जिसमें इजराइल हमास को टारगेट करने के लिए गाजा में फिलिस्तीनियंस पर एयर स्ट्राइक करते जा रहा है, जिसमें 27,000 सत्ताईस हजार से ज्यादा लोगों की जान अभी तक इजराइल ने ले ली है। इजराइल ने 27,000 लोगों को मिसाइल एयर स्ट्राइक से मार डाला है। और यूएस आज के टाइम पे ना इजराइल से, स्पेशली नेतन्याहू से बहुत ही ज्यादा परेशान हो चुका है, फ्रस्ट्रेट हो चुका है। अगर यूएसए के केस में मैं डिटेलली बोलूँ तो देखिए, इसका रीजन है यूएसए अपने सोल्जर्स की मौत का बदला लेने के लिए किया है। संडे को जॉर्डन में एक अमेरिकन आउटपोस्ट टावर 22 नाम की जगह पर हमला हुआ है, जो Iraq और Syria के करीब एक लॉजिस्टिक हब के तौर पर इस्तेमाल होता है। वहां लगभग 350 यूएस ऑफिसर्स मौजूद है और एक ड्रोन ने उन पर हमला किया है। इस हमले में ना तीन अमेरिकन सोल्जर्स की मौत हो चुकी थी और 34 सोल्जर्स घायल हुए हैं, जिसे एक मेजर स्ट्राइक माना जा रहा है। इसने जो बाइडन पर बहुत ही ज़्यादा दबाव बना दिया था और आज के टाइम पे ना जो बाइडन पर बहुत ज़्यादा प्रेशर बन चुका था और यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका के प्रेसिडेंट के तौर पर जो बाइडन को यहाँ पर एक मजबूत जवाबी रेस्पॉन्स देना पड़ गया था। बेसिकली रिटेलिएशन करना दिखाना पड़ गया था लोगों को, क्योंकि यहाँ पर ना बाइडन को प्रेशर में डाला गया था। यूएसए में मौजूद लोग और अमेरिकन जो बाइडन से मांग कर रहे थे कि यूएस प्रेसिडेंट Iran के सपोर्ट से जुड़े ग्रुप्स के खिलाफ सख्त जवाब दे। उनका खास निशाना था एक ग्रुप है जो इस्लामिक रेसिस्टेंस इन Iraq के नाम से जाना जाता है। ये एक तरह का अम्ब्रेला ग्रुप है जो Iraq में ना Iran को सपोर्ट करता है, Iran से जुड़े फाइटर्स को सपोर्ट देता है, उनको बेसिकली शील्ड करता है, कवर करता है। हम मानते हैं कि जॉर्डन में हुआ हमला एक प्लानेड रिसोर्स और फैसिलिटेटेड अटैक था जिसे एक umbrella group Islamic Resistance in Iraq ने किया है। ये ग्रुप Iraq में Iran के सपोर्ट से जुड़े सारे फाइटर्स को कवर करता है, लेकिन ये सिर्फ एक ऐसा ग्रुप नहीं है जो अमेरिकन ट्रूप्स पर हमला कर रहा है। आज के टाइम अक्टूबर से लेकर अब तक यूएस फोर्सेस को Syria और Iraq में मल्टीपल अटैक्स का सामना करना पड़ा है। सिर्फ Syria और Iraq में ही यूएस बेसेस को 160 बार 160 टाइम्स टारगेट किया गया है। वो एक चीज़ के खिलाफ लड़ रहे हैं जो एक्सिस ऑफ रेसिस्टेंस कहलाते हैं। ये Iran के द्वारा बनाया गया मिलिट्री अलायंस है जो अमेरिकन्स और इजरायलीज के खिलाफ काउंटर करने के लिए काम करता है। अमेरिका, इजराइल, Iran और Iran के अलायंस पर अटैक करते हैं और बदले में Iran और Iran के अलायंस जवाबी में इजराइल और अमेरिका पर अटैक करते हैं। देखिए दोनों ग्रुप्स एक दूसरे पर अटैक करते रहते हैं, लेकिन ये सब में ना एक चीज़ कॉमन है, इस रीजन में कंटिन्यू मिसाइल बरसाए जा रहे हैं। अक्टूबर से लेकर अब तक Iraq, Syria, लेबनान, गाजा और यमन में इजराइल और यूएसए ने सेपरेटली बहुत बॉम्बिंग की है। रॉकेट एयर स्ट्राइक यहाँ पर बरसाए गए हैं, इनोसेंट लोगों को यहाँ पर मार दिया गया है और इन एरियाज में ना एक बड़ा नेटवर्क है ये फाइटर्स का और Iran का। अब Iran और Iran के अलायंस इनको यहाँ पर गुस्सा आया है और बदले में इन्होंने यूएस ट्रूप्स पर हमला किया है। और इसके कुछ घंटों बाद ना जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, जिसके बाद फिर से यूएसए के अटैक्स को जवाब देने के लिए Iran के अलायंस ने जवाबी हमला किया है। मैं आगे बोलता हूँ क्या हुआ एक्चुअली। याद रखिए गाइस, इजराइल पूरे Middle East में ना यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का डोमिनेंस को संभाल कर रखता है, अमेरिका की पॉलिसी को टेक केयर कर कर रखता है, अमेरिका का Middle East में दबदबा इजराइल बनाकर रखता है और बदले में इजराइल को अमेरिका से असिस्टेंस मिलती है, बिलियंस ऑफ डॉलर्स मिलते हैं। और ये बात को लेकर Iran, Iran के अलायंस और बहुत सारे वेरियस Middle East के कंट्रीज इस चीज़ के सख्त खिलाफ है। और ऊपर से कुछ दिन पहले यूएस ने तीन देशों को भी टारगेट किया था, यमन, Syria और Iraq. इन सभी स्ट्राइक्स का एक मुद्दा था, ईरानियन प्रॉक्सीज को रोकना था ताकि वो अमेरिकन ट्रूप्स को टारगेट ना करे, लेकिन हमले बिना रोक टोक के कंटिन्यू जारी थे, जिसमें इनोसेंट सिटीजन्स की भी जान जा रही है। और Iran इसमें कहाँ है, क्योंकि देखो यूएसए ने अभी के लिए Iran पर अटैक नहीं किया है। क्या Iran वर्सेस यूएसए हमें Middle East में देखने को मिलेगा? ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। और एक बड़ा सवाल है कि इन प्रॉक्सी ग्रुप्स पर कितना कंट्रोल है और Iran क्या प्रॉक्सी ग्रुप्स के हमलों को रोक सकता है? अब तक तेहरान का जवाब थोड़ा सा कॉशियस रहा क्योंकि Iran ये ग्रुप से खुद को अलग दिखा रहा है। जब जॉर्डन में अमेरिकन ट्रूप्स पर अटैक हुआ था ना, तो Iran ने जल्दी से अपना एक स्टेटमेंट रिलीज किया था। Iran के फॉरेन मिनिस्ट्री के मुताबिक Iran ने इस हमले का ऑर्डर बिल्कुल भी नहीं दिया था और फिर Iran ने वॉशिंगटन को भी याद दिलाया कि वो जंग नहीं चाहता। उनका कहना है कि हमारा और तुम्हारा एक ऐसा रिश्ता है जिसमें हम एक दूसरे को अच्छी तरह से जानते हैं। Iran बेसिकली अमेरिका को कहा है कि Iran जंग नहीं चाहता है, लेकिन Iran जंग से नहीं डरता है और Iran उससे भागता भी नहीं है। अब ये देखकर यूएसए की तरफ से एक बड़ा अटैक Iraq और Syria में Iran के अलायंस पर देखने को मिलता है। Iran के प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी ने कल ही वार्निंग दी थी और उनका कहना है कि हमने कई बार कहा है कि हम जंग की शुरुआत नहीं करेंगे, लेकिन अगर कोई देश या वर्चुअल ट्रूप्स Iran को दबाने की कोशिश करती है तो Iran सख्त जवाब देगा। ये बेसिकली Iran ने यूनाइटेड स्टेट्स को एक तरह से मैसेज दिया था। जॉर्डन में हुआ अटैक एक टर्निंग पॉइंट था। अमेरिका के पॉलिटिकल गर्मा गर्मी ने बाइडन के रिस्पॉन्स को डिक्टेट किया है। ये बाइडन के लिए एक इलेक्शन ईयर है। USA the strongest country in the world. अब यूएसए को प्रेसिडेंट दोबारा चाहिए और बाइडन Iran के खिलाफ नरमी तौर पर नहीं दिखेंगे, इसलिए बाइडन का रिस्पॉन्स इतना तेज़ी और डायरेक्शन में था। और दोस्तों बस एक बार, बस एक बार जब यूएस फोर्सेस ने एक स्ट्रॉन्ग मिसाइल फायर कर दिया ना Iran पर, तो पलटने का कोई रास्ता नहीं होगा, वॉर जंग होकर ही रहेगी। सिचुएशन तेज़ी से बदल सकती है और ये पूरी तरह से ना तनाव भरा हो सकता है यूएस और Iran के बीच। Iraqi group Islamic Resistance in Iraq ने Iraq और Syria में यूएसए के रिटेलिएट अटैक का जवाब दिया था। दोबारा इस ग्रुप ने तीन अमेरिकन बेसेस को Iraq और Syria में अटैक किया है। इस अटैक में इराकी ग्रुप्स ने मिसाइल और ड्रोन्स का इस्तेमाल किया है। अब कितने अमेरिकन ट्रूप्स मर गए हैं, गॉड्स नो द ट्रूथ. जब मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा था ना, तभी ये इन्फॉर्मेशन आई थी और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आना बाकी है। अगर इसके रिलेटेड कुछ भी डाउट होना तो आप मुझे कमेंट करें, मैं आपको इसका जवाब दे दूंगा, साथ में हार्ड भी दे दूंगा। और अगर मेरी वीडियो इन्फॉर्मेटिव दिखे तो इंटरनेशनल अफेयर्स के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching, thank you for hearing and always say God bless you all.